अस्सलाम वालेकुम everyone, I welcome you all to Let's Rise. I hope आप सब ठीक होंगे। तो जैसे कि आज संडे है तो संडे के दिन जो एडिटोरियल है वो नहीं आता है। उसके अलावा जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं आज के दिन साइंस के भी कुछ टॉपिक्स होते हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि वर्ल्ड टीबी डे, आप इसे वर्ल्ड टीबी अवेयरनेस डे भी कह सकते हैं, ये कब मनाया जाता है? हमारे ऑप्शन हैं twenty fourth of March, twenty fourth of April, twenty fourth of May और ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून, ठीक है। और हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है वो है हॉर्नबिल। आपको पता है हॉर्नबिल एक बर्ड होता है, ठीक है। वो कौन सी दो इंडियन स्टेट्स का नेशनल स्टेट बर्ड है, ठीक है। हमारे ऑप्शन हैं Rajasthan and Gujarat, Arunachal Pradesh and Kerala, Haryana and Punjab और लास्ट ऑप्शन है नागालैंड एंड असम। देखिए हमारे जो दोनों क्वेश्चन हैं ये हमारे जो आज के टॉपिक्स हैं उनके रिलेटेड हैं, ठीक है, वहीं से उठाए गए हैं। तो इनके आंसर जो है हम डिस्कस करेंगे वीडियो के एंड में। तो आज डेट है इलेवेंथ ऑफ दिसंबर 2022, ठीक है। हमारा फर्स्ट टॉपिक जो है वह lending a helping hand to eliminate TB as Nikshay Mitra. देखिए जो निक्षय मित्रा स्कीम है हम इसके बारे में जानेंगे। जैसे आप जानते हैं कि टीबी जो है ये ज़्यादातर न्यूट्रिशन जो है, देखिए अगर हमारा न्यूट्रिशन अच्छा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि हम न्यूट्रिशन से ब, आ, मतलब जो हमारा टीबी का प्रॉब्लम है इससे बच सकते हैं। अगर जिन लोगों में टीबी होता है ज़्यादातर ये पाया जाता है कि उनका जो न्यूट्रिशन है वो ठीक नहीं है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे निक्षय मित्रा। हमसे पूछा जा सकता है कि निक्षय मित्रा जो है मिशन ये क्या था, ये किस चीज़ के रिलेटेड था, ठीक है। तो इसको स्टार्ट किया गया था किसने, हेल्थ मिनिस्ट्री ने स्टार्ट किया था, इसको लॉन्च किया था 2018 में, ठीक है। क्यों किया था, ठीक है, as a part of national TB elimination programme, जो एनटीईपी हमारा प्रोग्राम था उसके तहत इस जो निक्षय पोषण योजना है इसको लॉन्च किया गया था। इसमें क्या किया जाता था, इसमें जो पेशेंट जो पेशेंट होते थे उनके ट्रीटमेंट के लिए डायरेक्टली पर मंथ उसको उनको पाँच सौ रुपये उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाता था, ठीक है। अब हम जानते हैं ये निक्षय मित्रा जो है इसका मतलब क्या है। देखिए निक्षय जो निक्षय मित्राज हैं ये वॉलंटियर्स होते हैं। अब ये वॉलंटियर जो है ये गवर्नमेंट भी हो सकती है, ये कोई पॉलिटिकल पार्टी भी हो सकती है, ये कोई एनजीओ भी हो सकता है, कोई कॉरपोरेट हो सकता है, आप भी हो सकते हैं और मैं भी हो सकता हूँ, ठीक है। ये वॉलंटियर्स होते हैं जो इस स्कीम के थ्रू खुद को रजिस्टर करवाएंगे और टीबी जो पेशेंट्स हैं, जो इंडिया की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है टीबी, उसको एलिमिनेट करने में हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। अगर देखा जाए तो आज तक 2018 के बाद 52 निक्षय मित्राज जो हैं वो रजिस्टर हो चुके हैं। अब ये सिर्फ 52 इंडिविजुअल्स नहीं हैं, देखिए ये 52 इनमें से बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ होंगी, बहुत सारे एनजीओज होंगे, बहुत सारी कंपनीज कॉरपोरेट्स होंगे और बहुत सारे इंडिविजुअल्स भी होंगे, ठीक है। ये था निक्षय मित्रा स्कीम के बारे में। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है दोज फैसिनेटिंग हॉर्नबिल्स। देखिए अब हम क्यों हॉर्नबिल के बारे में डिस्कस कर रहे हैं? देखिए, हॉर्नबिल एक होता है बर्ड, जैसे काफ़ी लंबी चूंच वाला होता है, ठीक है, ऐसी चूंच होती है हॉर्नबिल की, ठीक है। तो जो हॉर्नबिल है इसके बारे में हम इसके लिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि इस पे क्वेश्चन बन सकता है। क्यों बन सकता है? क्योंकि देखिए फर्स्ट दिसंबर से जो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है वो हमारे पास आ गई, ठीक है। कब से? फर्स्ट दिसंबर से जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी। तो जो जी ट्वेंटी का इंडिया ने जो लोगो लॉन्च किया था, लोगो वो किया था कब? जो नागालैंड में होता है हॉर्नबिल फेस्टिवल, ठीक है, उसके टाइम पे। अब हॉर्नबिल फेस्टिवल क्या होता है? एक पॉपुलर फेस्टिवल है नागालैंड का, जहाँ पे शोकेस किया जाता है वहाँ का आर्ट, कल्चर, कुजिन वगैरह, ठीक है। तो अब हम जानते हैं जो हमारा मेन मुद्दा है यहाँ पे, मेन टॉपिक है, मेन फोकस है, वो है ग्रेट हॉर्नबिल। जो ग्रेट हॉर्नबिल बर्ड है ये कहाँ पाया जाता है ज़्यादातर? ये पाया जाता है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, वेस्टर्न घाट्स में, और कहाँ पे मेनली हिमालयन, जो हिमालय फुट हिल्स है वहाँ पे पाया जाता है। इनकी पॉपुलेशन जो है वो बहुत कम हो रही है। इसकी वजह पता है क्या? इसकी वजह एक तो जो इनका जो नेस्ट है वो, इनका जो रहन सहन है वो होता है लंबे लंबे ट्रीज़ पे जिनको काटा जाता है, ठीक है, फॉर डिफरेंट पर्पसेज। उसके बाद हंटिंग, हंटिंग भी बहुत सारी पर्पज़ के लिए होती है। मेनली आप देखते होंगे जो नॉर्थ ईस्ट के लोग हैं नागालैंड के, वो एक हेड गियर पहनते हैं। हेड गियर के पीछे एक लंबी सी जो चूंच होती है वो आपने ब-, ब-, कई बार देखा होगा, उस पर सोशल मीडिया पे देखा होगा, किसी मूवीज़ में देखा होगा कि वो नॉर्थ ईस्ट के लोग, मेनली नागालैंड के लोग हेड गियर पहनते हैं और हेड के बैक साइड में ना एक चूंच सी होती है, ऐसे चूंच शेप जो वो स्ट्रक्चर होता है वो वही हॉर्नबिल की चूंच होती है, ठीक है। तो उसके बाद अगर हम देखें तो ये जो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज़ हैं अफ्रीका और एशिया में, वहाँ भी पाया जाता है। लेकिन इंडिया में हॉर्नबिल की नाइन स्पीशीज़ पाई जाती हैं और मोस्टली कहाँ पाई जाती हैं? मोस्टली ये पाई जाती हैं नॉर्थ ईस्ट रीजन पे, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि अगर हम देखें आई यू सी एन स्टेटस क्या है हॉर्नबिल का, तो वो है वल्नरेबल। आपको अगर याद हो, आपने हमारे प्रीवियस वीडियो देखा हो, वहाँ पे हमने या उससे प्रीवियस जो वीडियो है उसमें हमने डिस्कस किया था इंडेंजर्ड, क्रिटिकल इंडेंजर्ड और वल्नरेबल, कि जब किसी एक पर्टिकुलर स्पीशीज़ की जो पॉपुलेशन है वो 50% जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हो, जो बाकी 50% बची हो, तो ऐसे जो स्पीशीज़ है उसकी जो वो है, उसको जो उसका आई यू एन स्टेटस है वो क्या होगा, वल्नरेबल होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है साइंस के रिलेटेड, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि देखा अगर एक सर्वे हुआ उसमें देखा जा रहा है कि जो रूरल मेन हैं उनमें जो एनीमिया की डेफिशिएंसी पाई जा रही है, उनमें एनीमिया पाया जा रहा है। एनीमिया क्या होता है? देखिए एनीमिया जो है आपके ब्लड में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाना, उसे एनीमिया कहते हैं। अब एनीमिया देखा जा रहा है रूरल एरिया में कि out, out of ten three people, ठीक है, जो तीन लोग हैं इनको क्या है, एनीमिया है। अब यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाया गया है कि is anaemia seen in three in ten rural men due to iron deficiency. क्या जो रूरल मेन में, ठीक है, जो एनीमिया पाया जा रहा है, क्या वो आयरन डेफिशिएंसी की वजह से है? अब इसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए, हमें एक काफ़ी आप कह सकते हैं एक मिथ होता है कि अगर एनीमिया है किसी को तो वो सिर्फ आयरन डेफिशिएंसी की वजह से वजह से है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हाँ, आयरन जो आयरन डेफिशिएंसी एक मेन कॉज है एनीमिया का, लेकिन पर्टिकुलरली वीमेन, ठीक है, और बाकी कॉजेज़ जो हैं वो आप देख सकते हैं, जो डेफिशिएंसी हो सकती है फॉलेट की या विटामिन बी ट्वेल्व जिसे हम विटामिन ए भी कहते हैं, ठीक है। अब अगर हम देखें कि जो एनीमिया होता है लड़कियों में, फीमेल्स में, वो मेनली मेनली उसका कॉज आयरन डेफिशिएंसी होती है। उसकी वजह क्या है? क्योंकि मेंस्ट्रुएशन जो होता है, मेंस्ट्रुएशन के टाइम पे, ठीक है, फीमेल्स में जो आयरन है, ठीक है, आयरन जो है बॉडी में वो बहुत ज़्यादा लूज होता है। उस जो मेंस्ट्रुएशन की वजह से उनको आयरन डेफिशिएंसी हो सकती है। जो फीमेल्स में एनीमिया है, हम कह सकते हैं that is mainly due to iron deficiency because of menstruation. लेकिन मेन में अगर देखें तो आयरन डेफिशिएंसी का, सॉरी, हाँ, जो आयरन, जो एनीमिया का जो मेन कॉज है वो आयरन डेफिशिएंसी नहीं होता, उसके अलावा भी हो सकता है, जैसे थैलेसीमिया या सिकल सेल एनीमिया जैसी प्रॉब्लम है, इनसे भी हो सकता है मेन में क्या कि जो है हमारा एनीमिया, ठीक है। अब अगर देखा जाए तो जो मेन में जो ज़्यादा पाया जा रहा है, जैसे बेसिकली रूरल एरियाज़ में, तो उनको जो यहाँ पे सजेशन दिया जाता है वो दिया जाता है कि आप क्या करें कि ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन, मिनरल्स, ऐसी चीज़ क्या है इनटेक करें और अपना जो न्यूट्रिशन है उसको इम्प्रूव करें, ठीक है। ये था आज का हमारा टॉपिक जो हमने डिस्कस किया है। तो अब हम अपने क्वेश्चन का आंसर डिस्कस करते हैं। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का है कि वर्ल्ड टीबी डे कब मनाया जाता है, तो वो मनाया जाता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च, ठीक है, चौबीस मार्च को। और हॉर्नबिल जो है वो कौन सी दो स्टेट का स्टेट बर्ड है इंडिया में, तो वो है अरुणाचल प्रदेश एंड केरला, ठीक है। Thank you so much. अगर आपको हमारे नोट्स का पीडीएफ चाहिए, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, उसका जो लिंक है हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को विज़िट करें, ज्वाइन करें और वहाँ पे जो आपको जो नोट्स हैं डेली आपको पीडीएफ फॉर्म में मिलेंगे, ताकि आप इजीली अपने नोट्स पीडीएफ फॉर्म में बना सकें। Thank you so much.